Hello students, in our Hindi Swar Rachna book page number three one thirty one आज हम व्यंजन सीखने वाले हैं ओके व्यंजन मीन्स जिन वर्णों को स्वरों की मदद से बोला जाता है, उसे व्यंजन कहते हैं। देखो, यहाँ पे ये क, ख, ग, घ, ड, ये जो दिया गया है, उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन कहते हैं, ओके? अभी हम हेडिंग रीड करेंगे। अक्षरों को पहचानो और उसमें रंग भरो। यहाँ पे देखो ये व्यंजन दिए गए हैं, उसे पहचानना है और इसमें हमें कलर भी करना है। चित्र के नीचे दिए गए शब्दों में उस अक्षर को रेखांकित करो। देखो यहाँ पे क ये व्यंजन है तो उससे रिलेटेड यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं। तो ये क है वो हमें ढूंढना है इन शब्दों में से और उसके नीचे छोटी सी स्लीपिंग लाइन करनी है। क, ये कौन सा व्यंजन है? क क क। अभी शब्द कौन सा है? क, म, ल। तो क के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है क, बू, त, र। तो क के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है क, ट, ह, ल। तो क के नीचे स्लीपिंग लाइन। देखो, मैंने सिर्फ़ ये जो व्यंजन क है उसी के नीचे स्लीपिंग लाइन की है। हमें सिर्फ़ उची, उसी व्यंजन के नीचे स्लीपिंग लाइन करनी है, पूरे शब्द के नीचे करनी नहीं है। फिर है ख ख ख ख, र, गो, श। तो ख के नीचे स्लीपिंग लाइन। ख, र, बूजा। तो ख के नीचे स्लीपिंग लाइन। ख, त। तो ख के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ग, फिर है ग ग ग ग, न। तो देखो यहाँ पे दो ग दिए हैं तो हमें दोनों ग के नीचे स्लीपिंग लाइन करनी है। फिर है ग, धा। तो ग के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ग, म, ला। तो ग के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ग ग घ र घर। तो ग के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ग ट तो ग के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ग डी तो ग के नीचे स्लीपिंग लाइन। ओके? फिर है ड। क्या है? ड। खाली। फिर है च। यहाँ पे भी जो व्यंजन दिए गए हैं उसमें आपको कलर करना है। च। च। च टा ई। तो च के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है चम्मच। चम्मच। देखो यहाँ पे दो च है तो हम दोनों च के नीचे स्लीपिंग लाइन करेंगे। फिर है चप्पल। चप्पल तो च के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है छ। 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 छ त। तो छ के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है छड़ी तो छ के नीचे स्लीपिंग लाइन। छ तरी तो छ के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ज। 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 ज हा ज। देखो ये ज तो है लेकिन उसके नीचे छोटा सा डॉट है तो ये हो जाता है ज। ठीक है, तो इसके नीचे हमें स्लीपिंग लाइन करनी नहीं है, सिर्फ ज के नीचे ही स्लीपिंग लाइन करेंगे। फिर है जलेबी, तो ज के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है जल, तो ज के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है ज, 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 ज र न, तो ज के नीचे स्लीपिंग लाइन। फिर है झाड़ू, तो यहाँ पे भी ज है तो हम ज के नीचे स्लीपिंग लाइन करेंगे। फिर है झंडा, झंडा, तो ज के नीचे स्लीपिंग लाइन।
फिर ये कौन सा शब्द आ, कौन सा अक्षर है? इसे हम कहेंगे आ। क्या कहेंगे? आ। देखो ये सब जो इसे हम आधा अनुस्वार भी कहते हैं। ये सब आपको फ़र्स्ट स्टैंडर्ड में लिखने में आएगा। अगर सपोज़ आपको गांव लिखना है, ठीक है, तो अभी आपको ग लिखना पड़ेगा, आ की मात्रा और व, ठीक है, और ये जो आधा अनुस्वार है उसे हम आ कहेंगे। क्या कहेंगे? आ। तो ये क्या बन गया? गाँव। ठीक है, अभी आपको लिखना है पांच, मीन्स फाइव। अगर आपको हिंदी में पांच लिखना है तो देखो कैसे हम बोलते हैं आ पा, तो उसमें आ जो आता है ना वो ऐसे हमें पहले तो लिखना है पा च, ठीक है।